सभी लोग मन लगा करके तैयारी करें और क्वेश्चंस को सॉल्व करें। ठीक है बच्चों, जो नए बच्चे इस समय वीडियो को देख रहे हैं, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब जरूर कर लें। ठीक है, और उसके बाद कंटिन्यूअसली नोट्स को बनाएं जिससे आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी तरह होती रहे। ठीक है, और कमेंट सेक्शन में आप लोग लिखकर जरूर बताएं कि ये सारे क्वेश्चंस जो वीडियो अपलोड किए जा रहे हैं ये आपको कैसे लग रहे हैं, आपको क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लग रहे हैं कि नहीं लग रहे हैं, इनसे आपकी तैयारी अच्छी हो रही है कि नहीं हो रही, जिससे और भी अच्छा बेहतरीन करने का मैं प्रयास कर सकूं। ठीक है, जितना ज़्यादा हो सके कंटेंट पे ध्यान दें, मैटर पे ध्यान दें और उसको रेडी करें। तो चलिए सभी लोग कॉपी पेन लेकर तैयार हो जाएं और अच्छे बच्चों की तरह समय को बचाते हुए क्वेश्चंस का अभ्यास प्रारंभ करें। ठीक है, इंग्लिश मीडियम, हिंदी मीडियम, कोई भी मीडियम का स्टूडेंट हो, पूरे क्वेश्चंस को मैं इंग्लिश में ट्रांसलेट कर देता हूं, इसलिए किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो पहले वाले क्वेश्चंस के जो वीडियोस के क्वेश्चंस हैं उनको देखकर तैयार करें और तब इस वाले क्वेश्चन को आप सभी लोग तैयार करें। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, किसी गतिशील वस्तु का त्वरण ज्ञात किया जा सकता है। The acceleration of any moving object can be determined. पहला ऑप्शन क्या है, वेग समय ग्राफ के द्वारा, by the velocity time graph, area sorry क्षेत्रफल के द्वारा, by the area of velocity time graph, दूरी समय ग्राफ के क्षेत्रफल के द्वारा, by the area of distance time graph, वेग समय ग्राफ की ढलान के द्वारा, by the slope of velocity time graph, और दूरी समय ग्राफ की ढलान के द्वारा, by the slope of distance time graph. Question पढ़ लिया सभी लोगों ने, जल्दी से आंसर दें। किसी गतिशील वस्तु का त्वरण ज्ञात किया जाता है, acceleration of moving object can be determined. Acceleration का फार्मूला बच्चों क्या होता है, a is equal to होता है dv upon dt। याद है सभी को, त्वरण का सूत्र क्या होता है, a बराबर dv upon dt। तो अगर वेलोसिटी और टाइम का हम लोग ग्राफ बना दें, v और t का, क्लियर, और उस ग्राफ की हम लोग क्या निकाल लें, स्लोप यानी ढलान को निकाल लें, तो वो स्लोप हमको क्या बताती है, एक्सीलरेशन। याद आया सभी को? अगर हम लोग वीटी ग्राफ की ढलान को ज्ञात कर लें तो वो ढलान हमको क्या बताती है, गतिशील वस्तु का त्वरण, एक्सीलरेशन ऑफ मूविंग ऑब्जेक्ट। तो बस क्वेश्चन आपका हो गया। अब आप आंसर को सिलेक्ट कर लें। एक्सीलरेशन को फाइंड आउट किया जा सकता है, त्वरण को ज्ञात किया जा सकता है, तो आंसर क्या होगा, दूरी समय ग्राफ के ढलान के द्वारा, वेग समय ग्राफ की ढलान के द्वारा, वेलोसिटी टाइम ग्राफ के स्लोप के द्वारा। वीटी ग्राफ की जो स्लोप होती है वो हमको क्या बताती है, acceleration. That means option number C is correct. Note कर लें जल्दी से कॉपी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 2, यदि एक कार की चाल को दुगना कर दें तो कार को समान दूरी पर रोकने के लिए कितना बल आवश्यक होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। क्या कह रहा है कि अगर किसी कार की चाल को दुगना कर दें तो उसको रोकने के लिए आवश्यक बल क्या होगा। चाल को अगर दुगना कर दें तो याद करिए समान दूरी पर रोकने के लिए स्टॉपिंग डिस्टेंस का फार्मूला बच्चों क्या होता था, अवरोधन दूरी, जिन बच्चों को याद है, मैंने क्लास में कई बार इसको पढ़ाया भी है, लेकिन जिनको नहीं रिवीजन है वो लोग ध्यान दें। S is equal to होता है u square by 2a। S is equal to क्या होता है बच्चों, u square by 2a। इसे बोलते हो स्टॉपिंग डिस्टेंस। किसी भी चलती हुई गाड़ी में जब ब्रेक अप्लाई किया जाता है तो वो जितनी दूरी चलकर रेस्ट में आ जाती है उसे हम लोग अवरोधन दूरी के नाम से जानते हैं, उसे हम लोग स्टॉपिंग डिस्टेंस के नाम से जानते हैं। तो S बराबर u square by 2a। अब उसने क्या कहा है, समान दूरी, तो S बच्चों क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया, चाल को क्या कर दें दुगना। तो कहने का मतलब अगर यहां से हम लोग फार्मूले को देखें ध्यान से तो u square is equal to आ रहा है 2as। अब यहां पर चूंकि s क्या है, कांस्टेंट, तो u1 square upon u2 square is equal to a1 upon a2। अगर एक्सीलरेशन आ जाएगा तो F is equal to ma से हम फोर्स को भी लिख सकते हैं कि F proportional to a। तो कार की चाल को दोगुना कर दें तो अगर u1 की जगह हम लोग बच्चों क्या रखेंगे, u square, सभी को दिख रहा है ना क्लियर। U1 की जगह अगर क्या रखोगे u square, u2 को 2u, तो यानी 4u square is equal to a1 upon a2। तो हम लोगों को पता चला कि एक्सीलरेशन हो गया 4 times a2 is equal to 4a1। अगर किसी कार की चाल को डबल कर दें, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान दें, अगर किसी कार की स्पीड को क्या कर दें, दोगुना कर दें, तो एक्सीलरेशन क्या गुना हो गया, 4 गुना। और अगर एक्सीलरेशन 4 गुना हो गया तो न्यूटन्स लॉ से F is equal to क्या होता है, ma। जो परिवर्तन होगा एक्सीलरेशन में वही परिवर्तन होगा स्टॉपिंग फोर्स में। तो अगर त्वरण हो गया 4 गुना तो जो नया बल होगा, जो स्टॉपिंग फोर्स होगा F2, वो भी पहले से कितना होगा, 4 times 4F1, that means option number D is correct. Clear हो गया सभी को? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2। दोनों क्वेश्चन शुरुआत के अच्छे थे, पहला और दूसरा, दोनों को आप कॉपी में जल्दी से नोट कर लें, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 3 पे ध्यान दें, समान त्रिज्या की लोहे की गेंद और लकड़ी की गेंद को निर्वात में h ऊंचाई से छोड़ा गया, दोनों गेंदों के द्वारा पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगेगा। एक बॉल किसकी है, एक बॉल है लोहे की, देखो लिखा हुआ है लोहे की गेंद आयरन बॉल, और दूसरी कौन सी है, लकड़ी की गेंद वुडन बॉल, ठीक है ना। तो वुड की बॉल और आयरन की बॉल को सेम हाइट से ड्रॉप किया गया। क्वेश्चन ये कह रहा है वैक्यूम में, इसमें जो ध्यान देने वाली बात है वो निर्वात जो शब्द है वैक्यूम में इसको छोड़ा गया, तो कह रहा दोनों गेंदों के द्वारा पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगेगा, what is the time in the time of reaching in the both balls, time of reaching of the both balls when they comes at the earth surface, तो कितना टाइम लगेगा। तो सभी लोग जानते हो कि जो बॉल्स जब नीचे की ओर ड्रॉप की जाएंगी, जब नीचे की ओर गेंदों को छोड़ा जाएगा तो उन पर लगने वाला जो फोर्स होता है वही उनके टाइम को डिसाइड करता है। लेकिन चूंकि बॉल्स को किसमें छोड़ा गया, निर्वात में छोड़ा गया, वैक्यूम में छोड़ा गया, तो वैक्यूम में जब दो वस्तुओं को छोड़ते हो, चाहे वो अलग अलग मटेरियल की हो या अलग अलग द्रव्यमानों की हो, कभी भी उनके नीचे आने का समय भिन्न भिन्न नहीं होता। That means both balls reaches at the ground at the same time, दोनों गेंदें पृथ्वी पर समान समय पर पहुंचेंगी। That means option number A is correct. सभी को समझ में आ रहा है? क्वेश्चन इंटरेस्टेड लग रहे होंगे, बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं। एक एक क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने सेलेक्ट करके ठीक है, पूरा टॉपिक सिलेक्ट करके हम लोगों ने नोट्स को तैयार किया है आपके लिए, जिससे आपको अच्छा मैटर मिल सके। इसलिए आप लोग उसका फायदा उठाएं, बेनिफिट उठाएं और तैयारी को मन लगा करके आप जरूर करते रहें, जिससे आप सिलेक्ट हों, एग्जामिनेशन में आप अच्छी स्कोरिंग को कर सकें। ठीक है, थोड़ा सा मैंने इसको रफ कर दिया है जगह बनाने के लिए, आपने नोट कर लिया होगा, ठीक है ना। सोल्यूशन दिया था ऊपर वाले क्वेश्चन का, तो सभी को बात समझ में आ गया। तो आंसर क्या होगा? दोनों गेंदें ग्राउंड पर समान समय पर पहुंचेंगी, both ball reaches at the ground at the same time. Question number 4 की ओर ध्यान दें, जब किसी वस्तु को ऊपर की ओर प्रक्षेपित किया जाता है तो उसका वेग समय ग्राफ है। जब किसी बॉडी को ऊपर की ओर थ्रो करोगे, किसी भी वस्तु को जब ऊपर की ओर you velocity से फेंकोगे, तो क्वेश्चन कह रहा है कि किसका किसका ग्राफ बनाना है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ। क्लियर? तो आप ये बताएं कि जब किसी बॉडी को ऊपर की ओर थ्रो किया जाता है तो ये किसका एग्जांपल है? This is the example of motion in 1D। ये एक विमी गति का एग्जांपल है। That means इसका जो ग्राफ बनेगा वो ग्राफ कैसा होगा? Straight line. तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कि जब किसी बॉडी को ऊपर की ओर थ्रो किया जाता है तो उसका वेलोसिटी टाइम ग्राफ कैसा होगा। आंसर दिया था दीर्घवृत्त मींस एलिप्स, परवलय मींस पैराबोला, अतिपरवलय हाइपरबोलिक, डी स्ट्रेट लाइन यानी सरल रेखा। तो आंसर क्या होगा? Option number D is correct. Clear हो गया? चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, दूरदृष्टि दोष वाली आंख स्पष्ट रूप से देख सकती है। दूरदृष्टि दोष वाली आंख स्पष्ट रूप से देख सकती है दूर की वस्तुओं को, पास की वस्तुओं को, बड़ी वस्तुओं को, छोटी वस्तुओं को। तो बिल्कुल क्लियर है। कल वाले प्रैक्टिस सेट में भी एक क्वेश्चन ऐसा ही आया था। कल वाले क्या, इससे पहला वाला आपने जो देखा होगा टॉप 25 क्वेश्चन की सीरीज, उसमें भी एक क्वेश्चन ऐसा दिया गया था। तो जिन व्यक्तियों की आंखों में दूरदृष्टि दोष होता है वो दूर की वस्तुओं को आसानी से देख लेते हैं, लेकिन पास की वस्तुओं को आसानी से देख नहीं पाते। इस बात को आपको याद होना चाहिए, लर्न होना चाहिए। तो ये सारे क्वेश्चंस आप कॉपी में नोट डाउन कर लें, जिससे आपकी तैयारी और भी अच्छी हो सके। क्लियर हो गया? तो जल्दी से आंसर्स को नोट कर लें और कमेंट करके जरूर बताएं कि क्वेश्चंस आपको कैसे लग रहे हैं, तैयारी आपकी कैसी चल रही है। और वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक जरूर किया करें, और अच्छा लग रहा हो तो शेयर जरूर किया करें। जितना ज्यादा हो सके कंटेंट पे ध्यान दिया करें, ठीक है ना। कई लोग मुझसे कहा करते हैं कि सर आप अधिकतर चीज़ों को जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हैं वो लगातार आप इसमें बता देते हैं यूट्यूब चैनल पे, तो क्या ये ठीक रहेगा? तो मैंने कहा कि क्यों नहीं ठीक रहेगा, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनके पास इतने अच्छे संसाधन नहीं हैं, ठीक है ना। सबको हक है अच्छी पढ़ाई करने का। जो लोग ऑफलाइन आकर के पढ़ाई कर सकते हैं, प्रैक्टिस बैच ज्वाइन कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं, वो भी तैयारी करें, और जो नहीं कर सकते हैं तो उनके लिए भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को प्रोवाइड कराना ये हमारी जिम्मेदारी बनती है, हमारी नैतिकता बनती है। ऐसे बच्चों का ध्यान कौन रखेगा, ठीक है ना। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए कोई किसी प्रकार का कोई हिडन मोटिव नहीं रहता मेरे पास में कि क्वेश्चंस को ना बताया जाए जिससे बच्चे ऑफलाइन क्लास में नहीं आएंगे या ऐसा कहीं कुछ रहेगा। तो ये सब बातें अलग है, ऑफलाइन अलग है, ऑनलाइन अलग है, यूट्यूब से आप जो पढ़ाई कर रहे हो वो अलग है, दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। जो दूर ऐसे बच्चे हैं जो कानपुर नहीं आ सकते या कहीं कोचिंग क्लास नहीं ज्वाइन कर सकते हैं, जिनके सामने समस्याएं हैं, उनका ख्याल आखिर कौन रखेगा, ठीक है ना। तो ऐसी सारी चीज़ों को ध्यान में रखने के लिए मेरे मन में कभी ऐसी बात नहीं रहती है, तो इसलिए मैं प्रयास ये करता हूं कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हों उनको क्लास में लगातार यूट्यूब में भी बताता चलूं, जिससे सभी का बराबर से फायदा हो, किसी को की तैयारी में कभी भी कोई संसाधन आड़े ना आए, अवरोध ना बने और आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करें, ठीक है। चलिए बातों के साथ साथ पढ़ाई भी करते रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों ध्यान दें, क्वेश्चन नंबर 6, निम्न में से इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए उपयोग नहीं किया जा सकता। इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए आउट ऑफ the following किसे यूज में नहीं लाया जा सकता? पहला आंसर है अल्टरनेटिंग करंट, दूसरा है डायरेक्ट करंट, तीसरा है बोथ, चौथा है नन ऑफ these. Electroplating के लिए किसका यूज नहीं करते हो? आंसर है अल्टरनेटिंग करंट। इसको लर्न कर लें, इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए अल्टरनेटिंग करंट का यूज नहीं होता। इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए डायरेक्ट करंट अर्थात बैटरी या सेल की धारा का प्रयोग किया जाता है, इसे कहते हो डीसी करंट। क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन, सोनार में प्रयुक्त तरंगे हैं या सोनार में कौन सी तरंगों को प्रयोग किया जाता है? The waves which are used in the sonar, SONAR, sonar पता होगा ना सभी लोगों को, sound navigation and ranging. Sonar का फुल फॉर्म क्या होता है? Sound navigation and ranging, sound navigation and ranging. पहला आंसर है पराश्रव्य मींस अल्ट्रासोनिक, दूसरा अपश्रव्य मींस इंफ्रासोनिक, तीसरा है रेडियो वेव्स और चौथा है ऑडिबल साउंड। क्लियर? तो सोनार में किन तरंगों का प्रयोग किया जाता है? सोनार में हमेशा हम लोग यूज क्या करते हैं बेटा? अल्ट्रासोनिक वेव्स यानी पराश्रव्य तरंगों को। Option number A is correct. Clear हो गया। क्वेश्चन नंबर 8, जो क्वेश्चन आपको लग रहा हो कि मुझको आता है उसको बस एक बार आप रिवाइज कर लें, लेकिन जो क्वेश्चन लग रहा हो मुझको नहीं आता या मैं भूल गया हूं तो ऐसे क्वेश्चंस को आप कम से कम 2 या 3 बार जरूर पढ़ा करें और फिर उसके आंसर्स को लर्न कर लिया करें, ठीक है ना। वायुमंडल की सापेक्ष आर्द्रता का मापन किया जाता है। Relative humidity of atmosphere can be measured from, humidity of atmosphere can be measured from. पहला आंसर है लैक्टोमीटर, दूसरा है हाइग्रोमीटर, तीसरा हाइड्रोमीटर, चौथा पोटेंशियोमीटर। क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? हाइग्रोमीटर के द्वारा रिलेटिव ह्यूमिडिटी का मेजरमेंट किया जाता है। इसको भी तैयार कर लें। Question number 9 most important paper के लिए, अति माडुलित तरंग का माडुलन गुणांक होगा, मॉड्यूलेशन इंडेक्स। याद करिए मैंने इसको पढ़ाया भी था, जिन बच्चों का ये टॉपिक नहीं पढ़ा है यूट्यूब में जाकर के इसकी वीडियो को सर्च कर लें, अपने चैनल में इसका पूरा वीडियो मैंने पढ़ाया था 2 या 3 टर्न का, आप उसको आसानी से सर्च करके आप उसकी तैयारी कर सकते हैं। थोड़ा सा नॉइस आपको आउटर सुनाई दे रही होगी, क्योंकि इस समय सुबह के टाइम में वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो थोड़ा सा वॉइस है, चारों तरफ डिस्टर्बेंस है, और ऐसी कंडीशन में तो थोड़ा बहुत जो नॉइस आ रही है आप उसको इग्नोर करें और केवल आप पढ़ाई पे ध्यान दें। अति माडुलित तरंग का माडुलन गुणांक होगा, तो माडुलन गुणांक हमेशा क्या होता है, एक से ज्यादा, modulation index is greater than 1। Question number 10 की ओर ध्यान दें। कोई ऊर्जा स्रोत लोड प्रतिरोध में स्थिर धारा भेजता है, any source energy send constant amount of current in the load resistance, यदि इसका इंटरनल रेजिस्टेंस कैसा होगा। पहला आंसर है मोर देन लोड रेजिस्टेंस, दूसरा है लेस देन लोड रेजिस्टेंस, तीसरा है is equal to load resistance, चौथा नन ऑफ देम। किसी ऊर्जा स्रोत लोड प्रतिरोध में स्थिर धारा प्रवाहित करता है यदि इसका आंतरिक प्रतिरोध होगा लोड प्रतिरोध से अधिक, that means internal resistance is greater than load resistance RL। This is the condition, आप इसको लर्न कर लें। RL को बोला जाता है लोड रेजिस्टेंस, स्मॉल are को हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरनल रेजिस्टेंस। तो जब आंतरिक प्रतिरोध का मान लोड प्रतिरोध से ज्यादा होगा तो लोड में कांस्टेंट करंट फ्लो करेगी, एक नियत धारा लोड प्रतिरोध में प्रवाहित होगी। सभी को समझ में आ रहा है? अच्छे लग रहे हैं क्वेश्चन, मजा आ रहा है क्वेश्चन करने में? चलो जैसा भी हो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखो और आगे की ओर बढ़ते चलो, नोट कर लो कॉपी में। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों ध्यान दें, क्वेश्चन नंबर 11, LCR series circuit में शक्ति गुणांक, शक्ति गुणांक का मींस क्या होता है, पावर फैक्टर, पावर फैक्टर जिसको आप लोग कहते हो कॉस फाई। तो कह रहा है एलसीआर सीरीज सर्किट में पावर फैक्टर मैक्सिमम होता है। In LCR series circuit power factor will be maximum. कब होता है? तो सीधी सी बात है, एलसीआर में पावर फैक्टर मैक्सिमम कब होगा? जब सर्किट में रेजोनेंस होगा, जब सर्किट में रेजोनेंस होगा। और सभी लोग जानते हो कॉस फाई का formula, cos phi is equal to होता है R upon under root XL minus XC का whole square plus R square. और रेजोनेंस में XL की वैल्यू XC की वैल्यू के बराबर होगी। ऐसी दशा में cos phi की वैल्यू मैक्सिमम होगी। तो cos phi की वैल्यू अगर मैक्सिमम हमको प्राप्त करना है तो XL का मान XC के मान के बराबर होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन को आप तैयार कर लें कि रेजोनेंस की कंडीशन में XL की वैल्यू XC के इक्वल होती है और ऐसी कंडीशन में cos phi की वैल्यू 1 की वैल्यू के बराबर होती है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, यदि केस नली के व्यास को डबल कर दें, if diameter of capillary becomes a double, तो केस नली में चढ़े द्रव तल की ऊंचाई, then height of liquid level in the capillary will be. पहला आंसर है दोगुनी हो जाती है, बिकम डबल। दूसरा है आधी हो जाती है, रिड्यूस टू हाफ। तीसरा चार गुना हो जाती है, बिकम्स 4 टाइम्स। अगला जीरो हो जाती है, that mean zero. तो क्या आपको बोला गया है डायमीटर को डबल कर दो। क्या फार्मूला होता है बेटा, h proportional 1/r, और जो रेडियस के साथ रिलेशन वही डायमीटर के साथ। तो अगर डायमीटर को आप कर दोगे 2d, तो हाइट हो जाएगी हाफ, that means h/2। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और इस नियम को सभी लोगों को याद है, जूरिन का नियम भी कहते हो, इसलिए क्वेश्चन का सही आंसर है आधी हो जाती है, reduce to be half. Question number 13, पृथ्वी के केंद्र पर सरल लोलक का आवर्तकाल, और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्लियर। हर एक क्वेश्चन अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, the time period of simple pendulum at the centre of earth. सभी लोग जानते हो पृथ्वी के सेंटर पे जी की वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो, और टाइम पीरियड का फार्मूला क्या था, T is equal to 2 pi root L by G। तो अगर G की वैल्यू जीरो होगी तो टाइम पीरियड क्या होगा बेटा, इनफाइनाइट होगा। That means option number B is correct. बहुत अच्छा, मेरे साथ साथ या मुझसे आगे चलने का प्रयास आप किया करें, क्वेश्चन पढ़ते रहा करें और स्पीड को मेंटेन करते रहा करें। जिन बच्चों की स्पीड अच्छी होगी वही पेपर में सही और कम समय में क्वेश्चन को लगा पाएंगे। क्लियर। पीएन संधि डायोड में विभव प्राचीर, potential barrier in the PN junction diode क्या होता है? पीएन जंक्शन डायोड में विभव प्राचीर हमेशा क्या होता है, बढ़ता है, that means increases. और ओजोन परत कहां पर होती है, फिर से एक क्वेश्चन आ गया, ओजोन लेयर एग्जिस्ट, तो सभी लोग जानते हो ओजोन परत पाई जाती है बेटा समताप मंडल में, ध्यान रखिएगा। तो ओजोन लेयर पाई जाती है समताप मंडल में, that means option number B is correct. Question अच्छे लगे जल्दी से नोट कर लें और कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें कि क्वेश्चंस का लेवल या क्वेश्चंस आपको कैसे लग रहे हैं, इंपॉर्टेंट हैं कि नहीं। नोट कर लें जल्दी से बच्चों, और मन लगा करके पूरे जोश के साथ, पूरे होश के साथ तैयारी को करते रहें, बिल्कुल भी समय आलस्य ना करें, क्योंकि एग्जाम बिल्कुल नियरेस्ट है। कंटिन्यूअसली घर में आप तैयारी को करते रहें और जितना इंपॉर्टेंट हो सकता है मैटर मैं आपको प्रोवाइड करने का प्रयास कर रहा हूं। बस एक काम करें, आप इनको लर्न करें और इनका रिवीजन करें। क्लियर हो गया? और जिन्होंने, जो नए बच्चे इस समय वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब भी करें, जिससे आगे आने वाले एग्जाम भी आपको अच्छी तरह तैयारी कराई जा सके। ठीक है, नोट कर लें जल्दी से। अगला क्वेश्चन बच्चों ध्यान दें, क्वेश्चन नंबर 16, एक ट्रांजिस्टर के लिए धारा लाभ 49 है। धारा लाभ का मींस करंट गेन 49 है, सभी लोग जानते हो दो प्रकार के करंट गेन होते हैं, अल्फा और बीटा। अल्फा की वैल्यू 1 से कम होती है, बीटा की वैल्यू 1 से ज्यादा, तो ये 49 है, that means this is the beta. Clear. और उत्सर्जक धारा 1 milli ampere, so this is IE। और क्वेश्चन कह रहा है आधार धारा बताओ, तो आप लोगों को बेस करंट निकालना है। क्या निकालना है? Base current. कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करोगे बोलो? बीटा is equal to क्या होता है? बीटा is equal to होता है IC upon IB। Clear. संग्राहक धारा बटे आधार धारा, collector current upon base current. और IC को हम लोगों ने ब्रेक कर लिया IE minus IB upon IB, और अगर हम IB को दोनों से डिवाइड कर दें तो यहां पर ये आ गया IE upon IB minus 1। Clear. अब वैल्यू हमको क्या क्या दी है? IE दिया है 1 मिली एम्पियर, तो एक काम करो IE की जगह 1 मिली एम्पियर को माइक्रो में बदल लो, तो 1000 माइक्रो एम्पियर Upon base current आपको फाइंड आउट करना है -1 और बीटा आपको दिया है 49। तो आपके लिए समीकरण क्या बना, 49 बराबर 1000 बटे IB -1। यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप IB की वैल्यू को निकाल सकते हो और क्वेश्चन का सही आंसर आएगा 20 माइक्रो एम्पियर। कैलकुलेशन का काम तो आप अपने आप कर लोगे, बोलो सभी लोग कर लोगे ना, तो जल्दी से आंसर लिख लो और इसको आप अपने आप सॉल्व कर लें। चलिए आगे की ओर बढ़ें क्योंकि समय कम है। क्वेश्चन नंबर 17, किसी पदार्थ का कार्यफलन 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। The work function of any material कितना है, 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। वर्क फंक्शन का मींस होता है W, तो W is equal to कितना दिया है, 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इलेक्ट्रॉन वोल्ट को कन्वर्ट कर लेना, 4 into 1.6 into 10 to the power -19 joule. और उसके बाद कह रहा है आपतित प्रकाश की मैक्सिमम वेवलेंथ बताओ जिससे मटेरियल के द्वारा प्रकाश इलेक्ट्रॉन निकल सके। आपको निकालना है मैक्सिमम वेवलेंथ लैम्डा नॉट। और याद करिए टॉपिक का नाम है photo electric effect, maximum wavelength Delhi तरंग दैर्ध्य, और वर्क फंक्शन का फार्मूला होता है W is equal to H C upon lambda naught. अब तो क्वेश्चन आपका हो जाएगा, H की वैल्यू क्या होती है, 6.6 into 10 to the power -34 joule second. C की वैल्यू क्या होती है, 3 into 10 to the power 8 metre per second. आप वैल्यू को रख करके यहां से क्या निकाल लोगे, लैम्डा नॉट, और क्वेश्चन का सही आंसर आएगा बच्चों 310 nanometre. That means option number C is correct. Calculation आप आगे की अपने आप सॉल्व कर लें। क्वेश्चन नंबर 18 पढ़ें, 50 माइक्रोफैराड धारिता का एक संधारित्र, तो this is the C, संधारित्र की धारिता को C कहते हैं। 10 वोल्ट तक चार्ज किया गया, this is the V, और कह रहा है संधारित्र की ऊर्जा बताओ, एनर्जी, और सभी लोग जानते हो कैपेसिटी और वोल्टेज के टर्म में एनर्जी का formula U is equal to half CV square. अगर आप यहां वैल्यू को रख दें तो 1/2, कैपेसिटी कितनी है 50 माइक्रोफैराड, 50 गुणे 10 की घात -6, और वोल्टेज कितना दिया है 10 का होल हाफ स्क्वायर। बस आप कैलकुलेशन को कर लें और आंसर को फाइंड आउट कर लें, क्या आंसर निकलेगा। जल्दी से वैल्यू रखें सभी लोग और आंसर को बताएं। सॉल्व कर लिया बच्चों, क्या आंसर आएगा बोले, आंसर आएगा 25 into 10 to the power minus का 4 जूल। क्वेश्चन नंबर 19, पृथ्वी से 500 किलोमीटर से ऊंचाई पर एक गेंद को स्पेसशिप से, अंतरिक्ष यान माने स्पेसशिप से बाहर की ओर फेंका जाता है। अगर किसी स्पेसशिप से किसी भी एक बॉल को, ये तो क्वेश्चन को कंफ्यूज करने के लिए बॉल देता है, बॉल फेंका जाता है, कोई बर्तन फेंका जाता है, कोई पत्थर फेंका जाता है, कभी कंफ्यूज ना होना, सबके आंसर एक हैं। आंसर क्या होगा, इन सारी वस्तुओं का मार्ग क्या होगा, parabolic in nature, that means परवलयाकार। Clear हो गया? मजा आ रही क्वेश्चन करने में? जल्दी से क्वेश्चन को नोट करें फिर आगे की ओर बढ़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों ध्यान दें, क्वेश्चन नंबर 20, केपलर का द्वितीय नियम आधारित होता है। Kepler's second law is based. पहला आंसर क्या है, रेखीय संवेग संरक्षण, कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम। दूसरा कोणीय संवेग संरक्षण, कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम। तीसरा ऊर्जा संरक्षण, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। चौथा नन ऑफ these. तो केपलर का सेकंड लॉ का फार्मूला क्या होता था, delta A upon delta T aerial velocity L by 2m is equal to constant. यहां पर L को क्या बोला जाता था बेटा? एंगुलर मोमेंटम मींस कोणीय संवेग। इसलिए क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? Option number B, conservation of angular momentum means कोणीय संवेग संरक्षण। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 21, जब कोई पिंड किसी आनत तल से नीचे आता है, इंक्लाइंड प्लेन, आनत तल माने inclined plane, when any object rolls down from inclined plane, तो उसकी स्थानांतरी और घूर्णन गतिज ऊर्जाएं बराबर हों। स्थानांतरी गतिज ऊर्जा क्या होती है? KT, और घूर्णन गतिज ऊर्जा KR। KT की वैल्यू KR के बराबर है, तो ऐसा पिंड कौन सा होगा? तो ऐसा पिंड होगा हॉलो सिलेंडर, that means खोखला बेलन। क्लियर। किसी कण का विस्थापन समीकरण y बराबर 0.01, y is equal to 0.01 cos pi t plus pi by 4 है। क्वेश्चन क्या कह रहा है पढ़ें। क्वेश्चन कह रहा है कण की आवृत्ति होगी, frequency will be y is equal to 0.01 cos pi t plus pi by 4। आपको फ्रीक्वेंसी निकालना है, इसको आप ऐसे लिखें 0.01 cos और इसको आप लिखें 2 पाई t upon 2, 2 का मल्टीप्लाई 2 का डिवाइड प्लस का पाई बाई 4। और अब आप इस समीकरण की तुलना करा दें, y is equal to a cos 2 pi small t upon capital T plus phi से आप इसको कंपेयर कर दें। ठीक है, शायद ये आपको समीकरण नहीं दिख रहा होगा, ज़्यादा मैंने नीचे नोट कर दिया है, चलो थोड़ा ऊपर की ओर लिख देता हूं। ठीक है, यहां से आगे बढ़ें, y is equal to a cos 2 pi small t upon capital T plus phi से आप इसको कंपेयर करें तो आपको capital T is equal to कितना मिला 2, और याद करें T is equal to होता है 1 अपॉन एफ, तो 1 upon F is equal to 2, therefore frequency F is equal to 1/2, और 1/2 का मतलब कितना हुआ 0.5 hertz, that means option number D is correct. Clear हो गया सभी लोगों को? तो इस प्रकार आपको इसका आंसर निकालना था, T की वैल्यू आ जाए तो आप F की वैल्यू को आसानी से फाइंड आउट कर सकते हो। ठीक है, तो क्वेश्चन का सही आंसर कितना आएगा, T is equal to 2, ठीक, यहां लिख दें तो frequency F is equal to 1 by T, 1 by 2 0.5। अब तो ठीक है, अब तो सबको दिखेगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। 23वां क्वेश्चन, किसी वस्तु के टेम्परेचर को 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा क्या कहलाती है? सभी को पता है, the temperature of any body increases by 1 degree Celsius then amount of heat is known as thermal capacity, इसे ऊष्माधारिता के नाम से जाना जाता है। That means option number B is correct. Note कर लें जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों ध्यान दें, क्वेश्चन नंबर 24, निम्न में से प्रकाश के वेग का सही संबंध है। Out of the following the correct relation of speed of light या वेलोसिटी ऑफ लाइट। तो पहला फार्मूला भी मुझको सही दिख रहा है, स्पीड ऑफ लाइट का c is equal to 1 upon root mu naught into epsilon naught, सही है। दूसरा भी फार्मूला ठीक है, C is equal to E naught upon B naught, electromagnetic waves में दोनों फार्मूले मिले थे। अगला फार्मूला भी C number भी करेक्ट है, C is equal to C by mu, ये भी ठीक है। और उसके बाद में इसका मतलब क्या हुआ, ऑप्शन नंबर डी आल, उपरोक्त सभी ये प्रकाश के वेग के सूत्र हैं, ठीक है। C की जगह यहां V भी लिख सकता हूं, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। इन तीनों को याद भी कर लो। इस क्वेश्चन को लगाने का यह मतलब था कि आपको लाइट वेलोसिटी के सारे फार्मूले क्लियर होने चाहिए। और क्वेश्चन नंबर 25 इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन 02 सीरीज का लास्ट क्वेश्चन, एक तार में 2 मिली सेकेंड में, तो t is equal to कितना हुआ, 2 milli second, 2 into 10 to the power -3 second, 400 micro coulomb का चार्ज, 400 into 10 to the power -6 coulomb, micro को कन्वर्ट कर लिया। क्वेश्चन क्या कह रहा है, धारा का औसत मान बताओ, करंट की वैल्यू आपको बतानी है, एवरेज से कंफ्यूज ना होना। फार्मूला क्या लगाओगे, I is equal to Q by T, 400 into 10 to the power -6 और T की वैल्यू क्या रखोगे बच्चे, 2 into 10 to the power -3। इससे आपने इसको कैंसिल कर दिया, 200 10 to the power -6 -3 को ऊपर ले गए, 10 टू the power plus का 3 और 3 माइनस 6 कितना हुआ, 200 into 10 to the power minus का 3, 3 माइनस 6 माइनस का 3, दो जीरो से पावर पॉइंट हट गई। क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा बोलो, 2 इंटू 0.2, या क्वेश्चन नंबर का सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी 0.2 एम्पियर। Clear, note कर लें जल्दी से। तैयारी को मन लगा करके करते रहें, पूरे जोश के साथ, पूरे होश के साथ तैयारी को करें, जज्बा अपना मजबूत रखें और ये विश्वास रखें कि इस प्रकार की प्रिपरेशन करनी है कि एग्जाम में ज्यादा से ज्यादा नंबर हमको स्कोर करने हैं, जिससे आपको रिटन पेपर भी क्वालिफाई हो और आगे मेरिट में भी आप लोग अपनी जगह को बना सकें। तो इसी के साथ आज टॉप 25 क्वेश्चंस की ये जो दूसरी सीरीज है, दूसरा वीडियो पार्ट 02 ये कंप्लीट हुआ। उम्मीद है कि आपको सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे लगे होंगे। जैसा हो कमेंट सेक्शन में आप जरूर लिखें कि ये क्वेश्चंस आपको कैसे लग रहे हैं, इन क्वेश्चन को करने के बाद आपकी तैयारी इंप्रूव हो रही है कि नहीं हो रही है। मैं जो मेहनत कर रहा हूं क्लास में आपके साथ, वो उसका आउटपुट या उसका फीडबैक अच्छा आएगा कि नहीं आएगा, ये मुझको पूरी उम्मीद है कि इसका फीडबैक अच्छा आएगा, क्योंकि जब मेहनत सच्चे मन से और लगन से की जाती है तो उसका रिजल्ट भी अच्छा आता है। बस इसी प्रकार आप लोग भी मेहनत करते रहें। जो नए बच्चे इस समय वीडियो को देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बाकी लोग लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके जरूर बताया करें कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। ठीक है, तो जल्दी इसका तीसरा पार्ट 03 जो पार्ट रहेगा, 25 प्रैक्टिस क्वेश्चन सीरीज का 03 जो पार्ट रहेगा वो लेकर हम लोग जल्दी से आएंगे। तब तक आप लोग इन सारे क्वेश्चंस को तैयार करते रहें और मन लगा करके अपनी तैयारी करें। तो नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।